Hello friends, welcome to Knowledge Shower. Daily current affair की सीरीज में आपका स्वागत है और आज हम डिस्कस करेंगे अक्टूबर 14 के important current affairs. Hi, I am Shivam Pandey and जिन्होंने भी अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत जाइए Knowledge Shower को सब्सक्राइब कीजिए ताकि रेगुलर अपडेट्स आपको मिलती रहें। इसके साथ साथ आप हमारे टेलीग्राम से चैनल से ज़रूर जुड़ें और इससे ज़रूर फॉलो करें। Telegram Channel पे हम रेगुलर क्विज आपको देने वाले हैं। इसके साथ साथ आपको important notes and regular updates on current affairs इसी Telegram Channel पर मिलेंगे, इसलिए Telegram Channel से आप जरूर जुड़ें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप हमारे Instagram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं और फॉलो कर सकते हैं, इस पे भी हम रेगुलर अपडेट्स करते हैं। एंड अगर Twitter से जुड़ना चाहें तो Twitter पे भी जुड़ सकते हैं। ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है सभी Law Entrance Exam के लिए, Du LLB, BHU, CLAT, ILAT, सभी Law Entrance Exam के लिए। यूपीएससी एस्पिरेंट्स भी इससे हेल्प ले सकते हैं। एसएससी एस्पिरेंट्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि काफ़ी Current Affairs में हेल्प करेगी ये वीडियो आपको। NDA, CDS, AFCAT and all defence examination में इसी वीडियो से Current Affairs आ सकते हैं एंड अदर गवर्नमेंट एग्जाम्स में भी आपको ये वीडियो हेल्पफुल होगी। चलिए अब बिना किसी डिले के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So first question is 89th Air Force Day is celebrated on. So अभी recently 89th Air Force Day मनाया गया और ये मनाया गया है 8th of October को। So Air Force Day is celebrated on 8th of October every year. और अगर मैं इंडियन नेवी डे की बात करूं तो 4th of December and Indian Army Day 15th जनवरी को मनाया जाता है। इसके साथ अगर मैं आईएएफ चीफ की बात करूं, इंडियन एयरफोर्स चीफ, तो इंडियन एयरफोर्स के चीफ हैं V R Chaudhari. V R Chaudhari Indian Air Force के चीफ हैं। इंडियन आर्मी के चीफ की अगर मैं बात करूं सो एम मनोज मुकुंद नरवणे, एम एम नरवणे इसके चीफ हैं। एंड अगर मैं नेवी की बात करूं तो एडमिरल, एडमिरल करमबीर सिंह इसके चीफ हैं। एयरफोर्स का मोटो है नभ स्पर्श दीप्तम, नभ स्पर्श स्पर्श दीप्तम, अर्थात in English it is known as glory that touches the sky. Who is the first Indian female fighter pilot to fly Rafale? So पहली फीमेल फाइटर पायलट, पायलट कौन बन गई जिन्होंने राफेल उड़ान उड़ाया है? सो ये है शिवांगी सिंह। सो सब लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह पहली फीमेल फाइटर पायलट बनी है। इसके साथ साथ फर्स्ट फीमेल फाइटर पायलट कौन थी? ये थी भावना कांत, ये पहली फीमेल फाइटर पायलट थी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि पहली फीमेल फाइटर कौन थी, फीमेल पायलट कौन थी, not fighter pilot, first female pilot. Coming to next question, who has won the Nobel in literature? So Nobel Prize in literature for his work.
uh, for his uncompromised and compassionate penetration of the effect of colonialism and the fate of the refugee in the gulf between culture and continents. So literature में जो नोबेल मिला है उनके काम के लिए वो मिला है अब्दुल रजाक गुरहान को। अब्दुल रजाक गुरहान को नोबेल मिला है। और लिटरेचर में नोबेल स्वीडिश अकेडमी देती है, स्वीडिश अकेडमी ये नोबेल प्राइज देती है लिटरेचर में। अगर मैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और इकोनॉमिक साइंस की बात करूँ सो इसमें royal Swedish academy, royal Swedish academy Nobel देती है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री में किसको नोबेल प्राइज मिला है। इसके साथ साथ अगर फिजियोलॉजी और मेडिसिन की बात करें, फिजियोलॉजी और मेडिसिन, इसमें नोबेल प्राइज देती है कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट, इसमें नोबेल प्राइज देता है। और पीस में जो नोबेल मिलता है ये नॉर्वेगियन नोबेल कमेटी देती है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे फिजियोलॉजी और मेडिसिन एंड पीस में किसे नोबेल प्राइज मिला है। और फर्स्ट नोबेल जो मिला था वो 1901 में मिला था। नोबेल प्राइज दिया जाता है अल्फ्रेड नोबेल के याद में। Who has become first woman from the country to win a wrestling world gold silver medal? So Bharat की पहली महिला कौन बन गई है जिन्होंने वर्ल्ड रेसलिंग में सिल्वर मेडल जीता है? ये भारत की पहली महिला बन गई हैं और ये हैं अंशु मलिक, जिन्होंने पहला सिल्वर मेडल जीता है और ये गोल्ड जीतने से बस कुछ ही कदम दूरी पे रह गई और ये हारी हैं हेलेन मेरोलिस से, defeated by, uh, defeated in her final bout to Helen Maroulis जो ओसो की हैं। इसके साथ साथ अगर मैं यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग की बात करूं, यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग, इसका जो हेडक्वार्टर है दैट इज यू डब्ल्यू डब्ल्यू, इसका हेडक्वार्टर है लॉसेने, स्विट्जरलैंड। इसके साथ साथ हॉकी फेडरेशन का भी, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का भी हेडक्वार्टर कहाँ पे है? लॉसेने में। एंड आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि ओलंपिक एसोसिएशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। World's largest khadi national flag weighted 1000 KG, ये कहाँ पे अनवील किया गया है? सो ये अनवील किया गया है लेह में। लेह की बात करूं तो हाईएस्ट जो रेडियो स्टेशन है हमारा वो भी लेह में ही है। Which rice variety grown in Palghar, Maharashtra has been given GI tag? So GI tag, that is geographical, geographical indicator.
टैग इसे हम कहते हैं, और ये 10 साल के लिए मिलता है। सो ये दिया गया है कोलम राइस को दिया गया है जो महाराष्ट्र से है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि पेटेंट कितने साल के लिए दिया जाता है। Question 7, which state has announced to ban bottled water from January 22? So 1 January 2022 से कौन सा स्टेट बॉटल वाटर को बैन करने वाला है? सो ये बैन करेगा सिक्किम। सिक्किम which became part of India by 36th Constitutional Amendment 1975, और सिक्किम चिकन नेक इसे हम कहते हैं, चिकन नेक ऑफ इंडिया। इसके साथ साथ नेशनल पार्क की बात मैं बात करूं, so Kanchenjunga it is the national park, बहुत ही फेमस नेशनल पार्क है सिक्किम का। गवर्नर की बात करें तो सिक्किम के गवर्नर हैं गंगा प्रसाद, गंगा प्रसाद सिक्किम के गवर्नर हैं। Question 8, which state has become the first Indian state to start organized cultivation of cinnamon? Cinnamon एक स्पीसीज है, इसका ऑर्गेनाइज्ड कल्टीवेशन स्टार्ट करेगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश यहाँ पे नेशनल पार्क फेमस है, सिंबल बारा नेशनल पार्क बहुत फेमस है, और Pin Valley, Pin Valley National Park. Which country has become the first Arab country to have women prime minister? पहली अरब कंट्री जिसकी एक वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनी है वो है ट्यूनेशिया, और इसकी वुमेन प्राइम मिनिस्टर जो बनी है वो है Najla Bouden Romdhane. So it is very important. Next question, which tunnel will going to be India's longest road tunnel और Asia's longest bi-directional tunnel? Bharat की सबसे लंबी टनल बनने वाली है और एशिया की बाई डायरेक्शनल मतलब बोथ डायरेक्शन में चलने वाली एशिया की लॉन्गेस्ट टनल बनने वाली है। सो ये है जोजिला टनल। जोजिला टनल जो 14.15 किलोमीटर लॉन्ग है और ये एन एच वन पे है, एन एच वन पे ये टनल है और ये कनेक्ट करेगी श्रीनगर, श्रीनगर एंड लेह, इसको कनेक्ट करेगी through, through Dras and Kargil. So ये बहुत इंपॉर्टेंट, श्रीनगर और लेह को कनेक्ट करेगी ये। Next question, which state will be hosting the 56th National Cross Country Championship? So 56th National Cross Country Championship 2022 में कौन होस्ट करेगा? सो ये होस्ट करेगा नागालैंड। नागालैंड जहाँ का एक फेमस फेस्टिवल है हॉर्नबिल फेस्टिवल। इसके साथ साथ दो इंपॉर्टेंट और फेस्टिवल हैं, तोखुइमोंग, तोखुइमोंग एंड नकन्यूलेन। ये तीनों फेस्टिवल हैं जिसमें हॉर्नबिल बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेक है, वो है शिलोय लेक।
Next question, joint military exercise Surya Kiran ये किन दो कंट्री के बीच में हुई है? सो, ये जो सूर्य किरण एक्सरसाइज है इंडिया और नेपाल के बीच में हुई है। अभी रिसेंटली इंडिया और श्रीलंका के बीच में एक एक्सरसाइज हुई थी, मित्र शक्ति, मित्र शक्ति एक्सरसाइज हुई थी और ये 12 डे की एक्सरसाइज थी। So that's all for today. Thank you for watching. Please join our Telegram channel and video को जरूर शेयर करें। Thank you so much.